स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Massab ki Pathshala में। इस वीडियो में हम देखेंगे प्रेरणा आधार DBT का नया अपडेट। आपको नहीं दिखेंगे अनसीडेड बच्चे या फिर आपको बहुत कम दिखेंगे। कहाँ गए सभी बच्चे, किस टाइम में दिखेंगे, कैसे क्लियर प्रोफाइल करेंगे, कैसे क्लियर कैच करेंगे, कैसे क्लियर डेटा करेंगे, ये सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। से क्लियर कैच और क्लियर डेटा करना है। जो प्रेरणा DBT app है आपका, उसको टैप करके रखिए। तो इसमें देखिए तीन ऑप्शन आ रहे हैं, ऐप इन्फो, रिमूव और शेयर। तो आपको ऐप इन्फो पे क्लिक करना है। ऐप इन्फो पे क्लिक करने के बाद में आपको स्टोरेज डिटेल्स दिखेगा या स्टोरेज यूजेस दिखेगा या खाली स्टोरेज भी हो सकता है, तो उसके अंदर आपको जाना है। उसके बाद में देखिए क्लियर कैच और क्लियर डेटा ऑप्शन आता है, तो आप यहाँ से क्लियर कैच कर देंगे और क्लियर डेटा कर देंगे। अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन नहीं आता है तो आपको क्या करना है, फ़ोन की सेटिंग में जाना है। जब आप फ़ोन की सेटिंग में जाएंगे तो आपको इस टाइप से दिखेगा। किसी में हो सकता है ऐप्स दिखें या किसी में ऐप मैनेजर दिखे। इसमें ऐप मैनेजमेंट है तो ये ऐप मैनेजमेंट में जाएंगे हम, फिर ऐप लिस्ट में जाएंगे तो हमें सारे ऐप्स दिखने लगेंगे। ऐप लिस्ट में गए, अब देखिए आपको जो भी ऐप पे क्लियर डेटा या क्लियर कैच करना होता है उसी ऐप को आपको ढूंढना है। देखिए क्योंकि मैं प्रेरणा आधार DBT पे जा रहा हूँ तो मैं इसमें प्रेरणा, इस प्रेरणा DBT पे मैंने क्लिक किया और अब देखिए यहाँ पे स्टोरेज यूजेस, स्टोरेज यूजेस उसी तरीके से जैसे पहले मैंने देखा था। अब इसमें स्टोरेज यूजेज में जाएंगे हम, क्लियर कैच करेंगे। देखिए क्लियर कैच जीरो बाइट हो गया। क्लियर डेटा करेंगे, the apps data will be permanently deleted. आपको ओके करना है या किसी में कंटिन्यू आएगा तो कंटिन्यू करना है। देखिए आप डेटा और कैच क्लियर हो गया तो जितनी भी आपकी करप्टेड फाइल हैं वो सारी सही हो गई। अब आपको दोबारा से लॉगिन कर लेना है और लॉगिन के बाद में आपको क्या-क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए सबसे पहले आपको ऐसे प्रोफाइल दिखेगा, उसमें प्रोफाइल में ये ऊपर थ्री डॉट्स हैं राइट साइड में, इस पर आपको अपडेट स्टूडेंट डिटेल करना है। तो आपने जो भी डेटा सिंक नहीं हुआ होगा वो सिंक हो जाएगा। इसके बाद में आपको थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और क्लियर प्रोफाइल करना है। जब आप क्लियर प्रोफाइल करेंगे तो ये आपका लॉग आउट हो जाएगा और आपको फिर दोबारा से इसको लॉगिन करना है। आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, आपके पास में जो ओटीपी आएगा उस ओटीपी को डालेंगे और उसके बाद में आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद में जितने भी आपके अनसीडेड में बच्चे आ रहे हैं, वो सारे बीओ को भेजे गए छात्र में आ रहे होंगे, क्योंकि उन पर पेमेंट का प्रोसेस चल गया है या चलने वाला है। और अगर आपके में फिर भी अनसीडेड में आ रहे हैं या सस्पेक्टेड में बच्चे आ रहे हैं तो उस पर आपको कार्य करना है। सस्पेक्टेड में सिर्फ एक टीचर पे होंगे और अनसीडेड में उस टीचर के पास दिखेंगे जिसने उस कक्षा का कार्य किया है। तो आपको अनसीडेड पे उसमें टिक करके भेजना है। अनसीडेड आपके बहुत कम दिख रहे होंगे, ज़्यादातर जिन्होंने अनसीडेड किए हैं वो बीओ को भेजे गए छात्र में आ गए हैं, तो आप उससे कंफ्यूज ना हो कि वो बच्चे कहाँ चले गए हैं। देखिए, अब जब आप DBT पे क्लिक करेंगे तो DBT पर देखिए अलॉटमेंट आएगा। आपको अलॉटमेंट चेक कर लेना है। अगर कोई भी क्लास पे अनटिक है तो उसको टिक कर देना है। उसके बाद में आप पर नेक्स्ट पे जाना है। देखिए यहाँ पर आपको टोटल बच्चे दिख रहे होंगे। PFMS bank खाता सीडिंग भुगतान में जैसे पचास ये दिख रहे हैं, बीओ को भेजे गए छात्र में बारह दिख रहे हैं। जब आप इस पर फिफ्टी पे क्लिक करेंगे PFMS bank खाता सीडिंग भुगतान रिपोर्ट्स पे, तो देखिए अनसीडेड आधार बैंक खाता जीरो आ रहा है, पचास पे सफल भुगतान आ रहा है। अगर अनसीडेड आपके में आएंगे तो अनसीडेड के नीचे टिक का ऑप्शन आएगा, तो हर एक बच्चे को आपको टिक करके हाँ करके आगे सर्वर पे भेजना है। विफल भुगतान में जो भी ये बच्चे आपको दिखेंगे, कुछ विद्यालय के विफल भुगतान में दिखेंगे, इसका मतलब ये है कि उसका ऑपरेटिव नहीं है अकाउंट, तो आपको उस अकाउंट में ट्रांजैक्शन करवाना है। उसमें कुछ पैसे डल डलवा के गार्जियन से निकलवा लीजिए, जिससे वो अकाउंट ऑपरेटिव हो जाए। उस पर के अगर अपडेट नहीं हुई है तो के अपडेट करा दें। तो इस तरीके से आपको इस पर कार्य करना है। और जो बीओ को भेजे गए छात्र हैं उस पर कार्य चल रहा है। जब बीओ को भेजे गए छात्र में सीडेड या सफल भुगतान में या विफल भुगतान में अपडेटेड हो जाएंगे वो, या अनसीडेड में अपडेट हो जाएंगे, तब वहाँ से वो बीओ को भेजे गए छात्र कम हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको कार्य करना है।